नमस्कार, कक्षा दस एक्सरसाइज चार पॉइंट तीन का प्रश्न नंबर पाँच आज हम करने जा रहे हैं। एक क्लास टेस्ट में शेफाली के गणित और अंग्रेज़ी में प्राप्त किए गए अंकों का योग तीस है। अभी बेटे मैं बाकी क्वेश्चन बाद में पढ़ूंगा। अभी हमने देखा शेफाली एक लड़की है, उसने क्लास टेस्ट दिया और उसके गणित और अंग्रेज़ी में प्राप्त किए गए अंकों का योग तीस है। तो हम मान लेते हैं, मान लो गणित के अंक बराबर x, तो अंग्रेज़ी के अंक कितने हो जाएंगे? हमें पता है दोनों का योग है तीस, तो इसका मतलब देखो, मान लो गणित में है दस तो अंग्रेज़ी में कितने होंगे? तीस माइनस दस यानी बीस। मान लो गणित में है पंद्रह तो अंग्रेज़ी में कितने होंगे? तीस माइनस पंद्रह। इसी प्रकार से यदि गणित में है x तो अंग्रेज़ी में होंगे तीस माइनस एक्स। ये उसके गणित के नंबर आगे x, अंग्रेज़ी के आगे तीस माइनस एक्स। अब हम आगे देखते हैं, अगला भाग पढ़ते हैं। यदि उसको गणित में दो अंक अधिक मिलते, अब देखो क्वेश्चन के हिसाब से गणित में दो ज़्यादा मिलते, अभी मिले हैं x, यदि दो ज़्यादा मिलते तो हो जाते x plus दो। इसी प्रकार से अंग्रेज़ी में तीन अंक कम मिले होते, अंग्रेज़ी में अभी उसको मिले हैं तीस माइनस एक्स, है ना, तीन कम मिले होते यानी ऐसे माइनस तीन कर दो तो उसके अंकों का गुणनफल दो सौ दस होता। इसका मतलब ये वाले अंक और ये वाले अंक, इनका गुणनफल दो सौ दस होता। ये समझ आया बच्चों? अभी हमने माना दोनों अंकों का योग तीस था, तो गणित के मान लिए x, अंग्रेजी के मान लिए तीस माइनस एक्स, ठीक है। उन्होंने कहा यदि उसको गणित में दो अंक अधिक मिलते तो गणित में थे x, दो ज़्यादा मिलते तो हो जाते x plus दो। इसी प्रकार से अंग्रेजी में तीन अंक कम मिले होते, अंग्रेजी में मिले हैं तीस माइनस एक्स, तीन कम मतलब इसमें से तीन घटा दो, तीस माइनस एक्स माइनस तीन, तो इन दोनों को गुना करके इन दोनों का गुणनफल दो सौ दस होता। अब हम इसे हल करके एक द्विघात समीकरण बनाएंगे। देखो बच्चों कैसे, x प्लस दो को ऐसे ही लिखा x प्लस दो, यहाँ पर देखिए तीस माइनस तीन कितना हो गया, सत्ताईस माइनस एक्स बराबर है दो सौ दस के। अब हम इसे हल करेंगे। सबसे पहले x इधर इन दोनों से गुना होगा, x को सत्ताईस से गुना कर दो तो ये आ गया सत्ताईस एक्स, x को माइनस एक्स से गुना करके आ गया माइनस एक्स स्क्वायर, प्लस दो को सत्ताईस से गुना कर दो तो प्लस चौवन, प्लस दो को माइनस एक्स से गुना कर दो तो माइनस दो एक्स बराबर दो सौ दस। ठीक है बच्चों, अब हम इसे आगे हल करते हैं। देखिए इस 210 को भी इधर ले आओ। सबसे बड़ी पावर है माइनस एक्स स्क्वायर, इसको सबसे पहले लिखेंगे, प्लस यह है सताईस एक्स माइनस दो एक्स, कितना बन गया पच्चीस एक्स, साइन प्लस का, ठीक है बच्चों। उसके बाद यह है प्लस चौवन और यह है 210, बराबर के आगे 210 प्लस का है, जब ये बराबर से इधर आएगा तो इसका साइन चेंज होके बन जाएगा माइनस, ये आ गया ज़ीरो। अब हम इसे हल करते हैं, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस एक्स प्लस माइनस माइनस दस में से चार निकाले छः, बीस में से पाँच निकाले पंद्रह, तो ये आ गया एक सौ छप्पन, साइन बड़ी रकम का रहेगा बराबर ज़ीरो। अब बच्चों वैसे तो हमारे पास द्विघात समीकरण बन गई, लेकिन जब हम द्विघात समीकरण देखते हैं तो हम देखते हैं कि एक्स स्क्वायर वाली रकम नॉर्मली सॉरी प्लस की होती है। इसका मतलब इसको प्लस बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इन सभी में से माइनस कॉमन ले लेंगे, वो माइनस ज़ीरो से भाग होके ज़ीरो हो जाएगा, यानी इन सबका साइन चेंज कर दो। माइनस एक्स स्क्वायर है तो ये बन जाएगा प्लस एक्स स्क्वायर, ये प्लस पच्चीस एक्स है ये बन जाएगा माइनस पच्चीस एक्स, ये माइनस एक सौ छप्पन है अब ये बन जाएगा प्लस एक सौ छप्पन। इन दोनों से जो माइनस कॉमन लिया था, माइनस वन कॉमन लिया था, वो वन इधर ज़ीरो से भाग होके ज़ीरो से वन माइनस वन भाग होके बन जाएगा ज़ीरो। अब हमारे पास ये बन गई है एक द्विघात समीकरण। अब हम क्या करेंगे, ये पहला भाग है क्वेश्चन का द्विघात समीकरण बनाना। अब हम अगला भाग देखते हैं। इसका मूल निकालने के लिए हम क्या लगाते हैं, द्विघाती सूत्र। द्विघाती सूत्र के अनुसार x बराबर minus b plus minus under root, उम्मीद करता हूँ कि अभी तक तो द्विघाती सूत्र सब बच्चों को जुबानी याद हो चुका होगा, अपॉन टू ए। आइए इसे अब हम हल करते हैं। हल करने से पहले इसे, ये जो हमने द्विघात सूत्र बनाई है, इसे a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो के साथ कंपेयर करो। एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है यानी वन, यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ है ए, इसका मतलब ए का मान होगा वन। एक्स के साथ है माइनस पच्चीस, यहाँ एक्स के साथ है बी, इसका मतलब बी का मान है माइनस पच्चीस। बिना एक्स वाली रकम है प्लस एक सौ छप्पन, यहाँ है सी, इसका मतलब सी का मान है प्लस एक सौ छप्पन। अब हम इसे इस द्विघाती सूत्र में ये सारी वैल्यूज डालेंगे। देखो x बराबर माइनस, ये वाला माइनस यहाँ लिख दिया, अब है b, b कितना माइनस पच्चीस, यहाँ दो माइनस क्यों है, एक माइनस फार्मूले में था, एक माइनस बी के साथ था, तो इन दोनों को अलग करने के लिए ब्रैकेट लगा देते हैं। आगे है प्लस माइनस, आगे है under root, b square, b है माइनस पच्चीस, तो इसका मतलब माइनस पच्चीस का square minus four into a, a है वन, सी है एक सौ छप्पन।
बड़े रकम आ गई, कोई बात नहीं, डरना नहीं है। Upon two a, two into a, a कितना है वन। ठीक है बच्चों, अब हम इसे हल करते हैं, आइए देखें। तो x बराबर ये हो गया माइनस इंटू माइनस प्लस, यानी पच्चीस प्लस माइनस अंडर रूट। देखो माइनस का स्क्वायर होता है प्लस, पच्चीस का स्क्वायर यानी पच्चीस गुना पच्चीस, पच्चीस गुना पच्चीस बच्चों होता है छः सौ पच्चीस। आगे है माइनस एक सौ छप्पन, चार एकम चार, चार को एक सौ छप्पन से गुना करना है। देखो चार छः चौबीस, हासिल आया दो, पंद्रह चौके साठ और दो बासठ, तो ये आ गया छः सौ चौबीस। आप गुना करके इसको देख भी सकते हैं। और नीचे आ गया दो एकम दो, इसको अब हम हल करेंगे। पच्चीस प्लस माइनस, देखो रूट छः सौ पच्चीस में से छः सौ चौबीस माइनस कर दो, कितना आ गया एक बटा नीचे कितना है दो। अगली लाइन में पच्चीस प्लस माइनस, ये ना प्लस माइनस, एक का रूट कितना होता है बच्चों एक बटा दो। इसका अर्थ क्या है, x का मान एक बार हम लेंगे प्लस का साइन, एक बार लेंगे माइनस का साइन। तो मैं एक बार ले रहा हूँ प्लस, तो x बन गया पच्चीस प्लस एक बटा दो। दूसरी बार x ले रहा हूँ माइनस, तो पच्चीस माइनस एक बटा दो। देखिए पच्चीस में एक प्लस किया छब्बीस, छब्बीस को दो से भाग कर दिया तेरह। इसी प्रकार से यहाँ पर पच्चीस में से एक माइनस किया चौबीस, चौबीस को दो से भाग किया बारह। इस प्रकार से बच्चों हमारे पास x की दो वैल्यूज़ आ गई हैं, तो दो अलग अलग केस बन जाएंगे। ठीक है बच्चों, दो अलग अलग केस बन जाएंगे। देखिए ध्यान से, मैं आपको दिखाता हूँ। यदि x है तेरह तो x किसके बराबर था, गणित के अंक। इसका मतलब हम बोलेंगे गणित के अंक बराबर x। ये देखो हमने लिखा था ना, गणित के अंक बराबर x, तो वही मैं लिख रहा हूँ, गणित के अंक बराबर x और x किसके बराबर है, तेरह के बराबर है। ठीक है बच्चों, तो अब इसके हिसाब से अंग्रेजी के अंक कितने होंगे? देखो आपने अंग्रेजी के अंक क्या लिखा था, तीस माइनस एक्स, तीस माइनस एक्स यानी तीस माइनस तेरह, एक्स तेरह निकाला ना, तीस में से तेरह निकाल दिया सतारह। इसका मतलब यदि x हम तेरह मानेंगे तो हमारे पास गणित के अंक आ जाएंगे तेरह और अंग्रेजी के अंक आ जाएंगे सतारह। लेकिन ये उत्तर अकेला उत्तर ये नहीं हो सकता, हमारे पास x की एक और वैल्यू भी आई है, x बराबर बारह। तो आइए हम इसके हिसाब से भी सॉल्व कर लेते हैं।
यदि इसके हिसाब से हम हल करें तो देखिए गणित के अंक, गणित के अंक किसके बराबर है? X के बराबर, और x कितना आया है? बारह के बराबर। इसका मतलब गणित के अंक हो गए बारह। तो जैसे हमने यहाँ निकाला था वैसे ही अंग्रेजी के अंक निकाल दो। अंग्रेजी के अंक हैं तीस माइनस एक्स, तीस माइनस एक्स यानी तीस माइनस एक्स कितना लिया है? बारह। तो तीस में से बारह निकाल दो, अठारह। तीस में से बारह निकाल के होता है अठारह। इसका मतलब गणित के अंक होंगे बारह, अंग्रेजी के अंक होंगे अठारह। तो बच्चों देखो, यदि आप x को तेरह मानेंगे तो शेफाली के गणित में है तेरह नंबर, अंग्रेजी में है सतारह नंबर। यदि हम x को बारह मानेंगे तो शेफाली के गणित में है बारह नंबर और अंग्रेजी में है अठारह नंबर। ठीक है बच्चों, यही यही जो है ये हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो क्योंकि हमारे पास द्विघात समीकरण थी इसीलिए हमारे पास दो अलग-अलग तरह के उत्तर आए हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो और ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा। आप जहाँ से भी ना समझ आया हो इस प्रश्न को दोबारा पीछे जाके देख सकते हैं। देखिए हम अलग-अलग कलर्स का प्रयोग करते हैं सिर्फ इसलिए ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। धन्यवाद।